हेलो दोस्तों, welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज अपने सामाजिक अध्ययन या फिर जब हम बात करते हैं सोशल स्टडीज़ को लेकर के, तो उसमें बात करेंगे हम प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित कुछ क्वेश्चंस के बारे में। 110 नंबर सवाल से शुरुआत करेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं कि कितने कुछ क्वेश्चंस आज हम यहाँ पर जो है अपने कवर कर पाते हैं। 110 नंबर में आपसे पूछा है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? ये फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को लेकर के आपसे सवाल 110 नंबर में पूछा है। कहते हैं कनिष्क, अशोक के शासनकाल में काला अशोक या फिर अजातशत्रु। एक ट्रिक आप याद कर सकते हैं, आप कूद आते कूद आते कूचे में, कूचे में। इस वाले आपसे अजात शत्रु है, इससे काला अशोक हो गया, इससे अशोक, और ये वाला जो का है वो आपका कनिष्क का है। मतलब चारों बौद्ध संगीतियाँ किन किन के शासनकाल में हुई हैं, कौन कौन शासक थे, उसको लेकर के यहाँ पर आप इस ट्रिक से याद कर सकते हैं। तो जो चौथी बौद्ध संगीति थी वो कनिष्क के शासनकाल में, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और फिर कनिष्क, कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। जब हम बात करते हैं कुंडलवन, कुंडलवन कश्मीर में, तो आपका जो करेक्ट आंसर है यहाँ से वो पहला आएगा। 111 में क्या कहा है आपसे कि जैन परंपरा अनुसार 22वें तीर्थंकर नेमिनाथ संबंधित थे। जो 22वें तीर्थंकर हैं नेमिनाथ, जैन तीर्थंकर की बात हो रही है, नेमिनाथ किससे रिलेट करते थे? राम से, कृष्ण से, परशुराम या फिर जरासंध करके लिखा हुआ है। तो वन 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 की अगर मैं बात करूं तो नेमिनाथ का संबंध जो है वो कृष्ण जी से था। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से जो है वो बी आएगा। एक और सवाल है, कहते हैं 112 में कि रविकीर्ति कृत ऐहोल प्रशस्ति के अनुसार पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को किस नदी तट पर पराजित किया और उसके विजय अभियान को रोक दिया? जी हाँ, तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो ऐहोल प्रशस्ति है उसके द्वारा जानकारी मिलती है। आपको मैं बता दूं, जैसे अभिलेख होते थे वहाँ से जानकारी मिलती थी, कुछ आपके जो पुराने जो ग्रंथ हैं उनसे इन्फॉर्मेशन मिलती थी। तो 112 नंबर में ये नर्मदा नदी के बारे में जो है वो जिक्र किया गया है। उम्मीद करते हैं कि आपने भी इसे ही आंसर किया होगा। एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर में आपकी देखने को मिलती है नर्मदा है, माही है आपकी, ताप्ती नदियों को लेकर के जब हम बात करते हैं। चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। 113 में कहा है कि पल्लव वंश की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? पल्लव वंश की स्थापना की बात की है, सिंह विष्णु को, महेंद्र वर्मन है, विजयालय है या फिर सिमुख हैं। पल्लव वंश की बात की है 113 नंबर में, तो यहाँ पर सिंह विष्णु को जो है यहाँ पर इसका श्रेय जाता है जब जब हम पल्लव वंश की बात करेंगे। अगला सवाल है, किस शासक वंश को स्थानीय स्वशासन के लिए जाना जाता है? स्थानीय स्वशासन, जैसे अभी आप बात करते हो स्थानीय स्वशासन को लेकर के तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन, तो ऐसे ही यहाँ पर भी बात की गई है। राष्ट्रकूट हैं, चोल हैं, पल्लव या फिर कदम्ब।
जो क्लास में आ रहे हैं बहुत बहुत स्वागत है उनका। आंसर करते रहिए। 114 में आपका जो करेक्ट आंसर आएगा वो चोल राज्य है, जिसमें स्थानीय स्वशासन जो है एक तरीके से जब हम लोकल बॉडीज़ को लेकर के बात करते हैं या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को लेकर के बात करते हैं वो देखने को मिलती है। 115 में है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? विक्रमशिला की बात की है 115 में, तो 115 में गोपाल, लक्ष्मण सेन, धर्मपाल या फिर वत्सराज। विक्रमशिला विश्वविद्यालय बहुत फेमस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अब तक कई बार ये क्वेश्चन पेपर में आपका पूछा जा चुका है। इसकी स्थापना जो है वो धर्मपाल के द्वारा की गई। करेक्ट आंसर यहाँ से बी आएगा। 116 नंबर में आपसे कहा है गोपुरम शैली का संबंध किससे है? मंदिर निर्माण से है। मतलब ये जो गोपुरम शैली है वो किसमें प्रयोग में आई? मूर्ति निर्माण में, विहार में या फिर चैत्य निर्माण में? 116, 116 नंबर क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो जो गोपुरम शैली है इस शैली के आधार पर या इस शैली में कई सारे मंदिर जो है वो निर्मित हुए हैं। तो आपका जो करेक्ट आंसर आएगा प्राचीन भारत में वो आपका पहला देखने को मिलेगा। तो 116 में जो उत्तर है वो फर्स्ट होगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन 117 में क्या कहते हैं, महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया? कृष्ण सेकंड करके है, कृष्ण प्रथम है, नरसिंह वर्मन या फिर पुलकेशिन द्वितीय करके लिखा हुआ है। महाबलीपुरम का रथ मंदिर आपसे पूछा है 117 नंबर में। जब जब हम महाबलीपुरम, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जो आप ऊपर मैं बात कर रहा था, जब जब विक्रमशिला विश्वविद्यालय को लेकर के बात करते हैं धर्मपाल वाला, और ये भी ये नरसिंह वर्मन है यहाँ पे, तो आपका करेक्ट आंसर जो है वो सी देखने को मिलेगा 117 में तीसरा। 118 में क्या पूछा है, कहते हैं कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? पल्लवों ने, चोल, कदम्ब थे या फिर राष्ट्रकूट थे? आप अपना आंसर बिल्कुल, तो 118 नंबर में जो कैलाश मंदिर है उसके निर्माण में पल्लवों का हाथ था। करेक्ट आंसर यहाँ से आपका फर्स्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों आप CTET, UPTET की तैयारी कर रहे हैं, जूनियर सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं, उसके अलावा D triple S B REET, तो मोस्ट वेलकम है आपका इस क्लास में। पढ़ते रहिए, सारी चीज़ें आपके सिलेबस में दी हुई हैं, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक सीक्वेंस में कहीं ना कहीं एक तरफ हम पॉलिटी पढ़ा रहे हैं आपका, एक तरफ जो, जो तरफ आपका जो है भूगोल शुरू किया था मैंने अभी कल, आज क्लास थोड़ा आपकी लेट में आ रही है, होप सो डेली आपको साढ़े सात बजे क्लास मिलेगी। और बाकी आज हम इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं। 119 में पूछा है मंदिर निर्माण में ईंटों का प्रयोग सर्वप्रथम किस काल की विशेषता है? मंदिर निर्माण में ईंटों का प्रयोग 119 की बात यहाँ पर की है। 119 में कुषाण है आपके, सातवाहन है, मौर्य काल है या गुप्त काल है। तो ईंटों के प्रयोग में वो भी मंदिर निर्माण में कहते हैं कि उस काल को स्वर्ण काल के नाम से जानते हैं और वहीं से मंदिरों के निर्माण की प्रक्रिया भी जो है वो पूरी तरीके से शुरू हुई, तो वो था गुप्त काल। करेक्ट आंसर डी आएगा। 119 का चौथा उत्तर होगा आपका। आगे चलते हैं।
120 में कहा है कि संगम कविताओं में किन राजवंशों को मुवेंदार कहा गया है? मुवेंदार, पाल, चोल, पांडे, चोल, चेर, पांडे है, चेर, पाल राष्ट्रकूट हैं या फिर चोल हैं, राष्ट्रकूट हैं या पांडे हैं। 120 मुवेंदार किन्हें कहा गया है, वो भी संगम कविताओं की जब जब हम बात करते हैं तो 120 में ये आपके लिए थोड़ा सा कठिन होगा, वो है चोल, चेर और पांडे। जी हाँ, आपका जो करेक्ट आंसर आएगा वो यहाँ से क्या आएगा, बी आएगा। कोई दिक्कत समस्या होनी नहीं चाहिए। मुवेंदार कहा गया तो चोल हैं, चेर हैं और पांडे हैं। नेक्स्ट है आपका, गौतम बुद्ध कहाँ पैदा हुए थे? कपिलवस्तु में, लुम्बिनी है आप दिया है ऑप्शन में, सारनाथ दिया है या फिर इलाहाबाद। जब हम गौतम बुद्ध को लेकर के बात करते हैं, कहते हैं कि गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई और उसके लगभग सौ वर्षों बाद ही जो है वो आपके बौद्ध संगीतियों को लेकर के जब आप पढ़ते हो तो शुरू हो गई बौद्ध संगीतियाँ, मतलब जो बुद्धिस्ट काउंसिल्स होते हैं वो इसलिए शुरू हुई कि जो भी उपदेश, जो भी चीज़ें बुद्ध जी के द्वारा बताई गई वो लोगों के पास से उनके उपदेशों को लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए, इसलिए बुद्धिस्ट काउंसिल वगैरह होने लगी थी। तो वन टू वन की अगर बात की जाए यहाँ पे तो लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था, नेपाल में ये जगह है। 122, सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार अब तक पेपर में पूछा गया है, किन्हीं पेपर को आप लेकर के बात कर लो। किस धातु का ज्ञान नहीं था? सोना है, चांदी है, लोहा है और तांबा करके यहाँ पर लिखा हुआ है। 122 में जो आपको आंसर देखने को मिलेगा, इन्हें आयरन का नॉलेज कहीं से भी, इन्हें लोहे का ज्ञान कहीं से भी नहीं था। जब इसकी बात करते हो आप तो 2500 लेकर के 1500 बीसी के आसपास का समय सिंधु घाटी सभ्यता, कहीं कहीं 3300 से 1750 भी लिखा हुआ होता है। फिर 1500 के बाद जो 600 बीसी तक आपका समय है, 1500 से लेकर के 1500 से लेकर के 600 बीसी, ये आपका वैदिक काल है, तब जा कर के कहीं देखने को मिलता है लोहे की जानकारी या बाकी सारी चीज़ें। आगे चलते हैं। 123 में ये कहते हैं चालुक्य वंश की राजधानी थी वातापी, कन्नौज, मान्यखेत करके है ये आपका, और या फिर कांची। चालुक्य वंश की बात की है, चोल चालुक्य चेर करके आप बोलते हो साउथ इंडिया के ऐसे में राज्यों को लेकर के जब, तो 1 2 3 में आपको वो देखने को मिलेगी वातापी। जी हाँ, करेक्ट आंसर आपका पहला आएगा चालुक्य वंश की राजधानी में। 124 क्या बोला है, पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? राजराज प्रथम, नृपतुंग वर्मन है, कर्क तृतीय करके लिखा हुआ है, या फिर अपराजित वर्मन है। 124 में आपका आंसर जो है वो आएगा Aparajita Varman. Correct answer D, Pallava वंश का अंतिम शासक अपराजित वर्मन।
125 में पूछा है राजा हर्षवर्धन की राजधानी कौन सी थी? प्रयाग है, उज्जैन, कन्नौज या फिर पाटलिपुत्र। हर्षवर्धन शासनकाल में, इन्हीं के शासनकाल में वेनसांग जो है वो भारत में आया था, ध्यान दीजिएगा। तो one two five number question को लेकर, लेकर भी बात की जाए 125 नंबर सवाल, तो जी हाँ इनकी राजधानी थी कन्नौज 125 में। दूसरा होगा मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त या फिर पुष्यमित्र करके लिखा हुआ है। मौर्य वंश के संस्थापकों या मौर्य साम्राज्य के संस्थापकों के बारे में सवाल पूछा गया है। सबसे पहले जो शुरुआत की मौर्य साम्राज्य को लेकर के प्रतापी शासकों में नाम भी देखने को मिलता है। सबसे प्रतापी शासक की जब जब बात होती है मौर्य साम्राज्य में तो अशोक का नाम आता है, संस्थापकों में नाम चंद्रगुप्त का। करेक्ट आंसर आपका यहाँ से सी आएगा, यानी तीसरा आएगा। एक और सवाल की तरफ चलते हैं। 127 में क्या बोला है कि फाह्यान ने किसके शासनकाल के दौरान भारत का दौरा किया था? हर्षवर्धन, अशोक, चंद्रगुप्त द्वितीय हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। 127 तो वेनसांग जो है वो आपका जब हर्षवर्धन के शासनकाल में और जो फाह्यान है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। आई थिंक इतिहास में जब मैं बता रहा था तो 119 नंबर क्वेश्चन एक बार आप चेक कर लीजिएगा, शायद वही सवाल था। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। और जब हम बात करते हैं वेनसांग को लेकर के तो ये आपके अभी आप ऊपर हम पढ़ के आए हैं हर्षवर्धन के काल में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं इसमें एक और सवाल की तरफ। यहाँ से आपका करेक्ट आंसर जो है वो तीसरा मिलेगा। सूची यहाँ पर मिलानी है आपको, लिस्ट दिया हुआ है 128, कहते हैं 1 और 2 को सुमेलित करिए। तो महाभाष्य किसकी रचना है, कुमार संभव किसकी है, अष्टाध्यायी किसकी है और अर्थशास्त्र किसकी है। तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि अर्थशास्त्र जो है वो कौटिल्य देखने को मिलते हैं, आप बता देते हो ऐसे में, या फिर आपने इनका नाम जो है ऐसे में आ, जो है चाणक्य बोल दिया। तो थोड़ा सा इस 128 नंबर क्वेश्चन में आप मिलान अभी कर सकते हो। यहाँ पर अभी मैंने इसको जो है आ, आपका मिनिमाइज कर दिया है 128। दोस्तों अगर हम 128 नंबर क्वेश्चन को लेकर के बात करें, जैसा कि अभी मैंने आपसे कहा कि जो अर्थशास्त्र है उसके रचयिता आप कह देते हो कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य देखने को मिलते हैं, यानी कि डी का तीसरा होगा। और जैसे ही आपने डी का तीसरा लगाया यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तीन जगह आपको डी का तीसरा जो है वो देखने को मिल गया। महाभाष्य कुमार संभव, कुमार संभव रचना या मालविका मालविकाग्निमित्रम, कुमार संभवन, रघुवंश मित्रम, आप जब इनकी रचनाओं की बात करते हैं तो ये कालिदास जी की रचना है। तो बी का क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा। यहाँ पर बी का पहला, फिर भी आपको दो ऑप्शंस में बी के पहले जो है वो देखने को मिलेंगे। और अष्टाध्यायी जो है वो किसकी रचना है, तो सी के आप तुरंत क्या देखोगे कि वहाँ पर पाणिनि देखने को मिलेंगे, और जैसे ही पाणिनि हुए आपका करेक्ट आंसर जो है वो पहला आ जाएगा। अभी आप आराम से मिलान कर सकते हैं, जो ए है वो आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ से। एक और सवाल की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में से बौद्ध धर्म किसकी हिमायत करता है? भूखा रहना, मध्य मार्ग है, दुख भोग है या फिर सही मार्ग की। वन टू नाइन क्वेश्चन की अगर बात की जाए। एक सौ उनतीस में क्या है, ये मध्य मार्गी आप जब देखेंगे इनके जो भी हैं आप दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा और बाकी सारी बातें, तो मध्य मार्ग को लेकर के हिमायत करता है जब जब हम बौद्ध धर्म की बात करते हैं। करेक्ट आंसर आपका सी आएगा। एक सौ तीस में क्या है, चाणक्य को किस नाम से जाना जाता है? भट्ट स्वामी, विष्णुगुप्त, विशाख दत्त या फिर राजशेखर। कहीं ना कहीं अभी थोड़ी देर पहले ही चाणक्य का दो नाम मैं बताया हुआ हूँ, एक मैंने कौटिल्य बोला था और एक मैंने विष्णुगुप्त बोला था। तो यहाँ पर चाणक्य को अन्य किस नाम से जानते हैं, तो 130 में जो आपका आंसर आएगा वो विष्णुगुप्त आएगा। करेक्ट आंसर यहाँ से सी हो जाएगा। एक और सवाल देख लेते हैं, शक संवत कब से प्रारंभ हुआ? यहाँ पर छप्पन से अठहत्तर ईस्वी है, छप्पन ईसा पूर्व है या अठहत्तर ईसा पूर्व है। शक संवत की बात आपसे पूछी है 131 में, 78 ईस्वी जब जब हम बात करते हैं कनिष्क के काल में, तो ये चीज़ें जा करके वो शुरू हुई। आप विक्रम संवत और शक संवत के हिसाब से जो बात बताते हो वो यहीं से इसकी शुरुआत होती है। महाबलीपुरम के सात रथों वाले मंदिर जो है वो किसने बनवाए थे? पल्लव, चोल, चालुक्य या फिर पांड्य हैं। महाबलीपुरम के सात रथों वाला मंदिर। फटाफट आंसर करते रहिएगा। 132 में जो आपको आंसर देखने को मिलेगा वो है पल्लव। करेक्ट आंसर ए होगा। 133 में क्या है, शक काल की शुरुआत कनिष्क ने की थी और कब की थी? कहीं ना कहीं अभी ही थोड़ी देर पहले ही हम उत्तर आपको बता के आए हैं कि जो शक वंश की शुरुआत हुई थी कनिष्क के शासनकाल में हुई थी, और वो है आपका 78 में, वो भी किसमें, ईस्वी याद रखिएगा, मतलब ये एडी है आपका, ठीक है ना, डोमिनी करके आप बोलते हो, ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिएगा, नहीं तो वैसे में गलत हो जाएगा, कहीं बीसी याद कर लिए तो गड़बड़ हो जाएगा। गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहाँ दिया था? प्रयाग में, गया, सारनाथ या फिर लुम्बिनी में? जैसा कि बताया हमने लुम्बिनी की बात बात करते हो जन्म को लेकर के, ऐसे में पहला प्रवचन महा आप कहते हो धर्म चक्र प्रवर्तन, क्या बोलते हो, धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से आपका जाना जाता है, और ये दिया था इन्होंने बनारस में, सारनाथ में। तो वाराणसी आपका करेक्ट आंसर डी यहाँ से आपको देखने को मिलेगा, सारनाथ। 135 में है अंतिम मौर्य शासक कौन था? बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, देववर्मन या फिर बृहद्रथ करके लिखा है। 135, 135 में हमें जो आंसर देखने को मिलेगा, जी हाँ, वो थे बृहद्रथ। तो करेक्ट आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आशा उम्मीद है कि यहाँ तक आपने क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से किया होगा। आज हमने 25 क्वेश्चंस के बारे में बात की, कल हम इसके आगे के क्वेश्चंस को लेकर के बात करेंगे। कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर बाकियों के साथ में भी कर दीजिएगा। शुक्रिया आप सभी का, तब तक के लिए।